आपने पाव भाजी तो बहुत खाई होगी तैक किचार भी बहुत खाई होगी यह देख यह लागी है क्या कर रहो बेटा क्या कर रहो यह निम्बो इस निकाल रहे हूँ किसने बोला निकालने के लिए रही है अब में ने बोला यह देखी गए पूरी प्रॉपर तैयारी चल रही है वीडियो शूट भी हो रहा है नीचे चाट बने चोला चाट क्या बन रहा है तो साथ में क्या है इसके पाव और चाट तो यह आपने खाई है क्या कहीं मुझे बताना मैंने तो अजमेर में बहुत खाई है और अजमेर में मिलती है यह पाव और चाट बहुत अच्छी लगती है और मैं खुद दिखाता हूं यह पूरा प्रोसेस कितनी देर में बन जाएगी पंद्र मिट में कितनी कलर्फुल लग लग रहा है वाज आप बदाई आपको कैसे ल अब अब तर फेकर दाने फिर घर्म करम खाने जंदी से मिल जाएगे ना खाने को यहाँ अब टाम लगेगा नहीं कई वीडियो को चक्कर में लेट हो जाए है जब खाले को मिलेगा वाव ऐख गाईज अब यह यहाई चलो हो गया हो इसको निपने गश्कों कर जाएगे मन करें मैं तभी खालू बहुत ही संदर फोटो को अगर रखी जा रही है और इंस्टाग्रम खोल लिए गया इंस्टा पर अप्लोड के जा रहा है यह दिखें इंस्टा पर भी हमारा कनल है बूपड़ना की नाम से इसको भी आप फॉलोग कर ले ओ वाफ कि देखें चाट रेड़ी हो चुके बिलकुल बहुत है इस पाइसी लग रही पाव सिख रहा है यह कुछ याद आ रहा है कि अज मेरे का बजरंगड याद आ रहा है मुझे वही मिलता यह कूंबिनेशन बस वो टिक्कियो डालते है उसमें चोटी सी लेकिन हम स्रिफ पाव अब यह देखें फोटो शूट की त्यारी भी हो चुकी है अब देखें ताथ में पानी पूरी भी है गोलगपे फुचका जो भी आप लिए पूरी पानी प्ताशिक गोलगपे फुचका यह नाम तो मैं जानता हूं इनके अलावा एक अटरबोल्स तो और को भी कोई नाम ह अगर आप लोगों को मेरी यह स्ट्रीट इस्टाल चार्ट अच्छी लग रही हो और अगर आपको इसकी रैसिपी चाहिए तो कॉमेंट सेक्षन में जाके जरूर बताए मैं आपके लिए इसकी रैसिपी ले कराऊंगी यहां मेरी प्लेट लगकर के रैडी हो गई आप मैं मिलते रहे और आप मेरी फूड वीडियो को इंजॉय करते रहें अब मैं यहां लेने जा रही हूँ रगडा पुछका जो कि मुझे बहुत ही ज्यादा पसंद है तो चली करते हैं वीडियो को यहीं एंड वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेर करना बिलकुल भ बुले बाबा इस्टे कानेक्टेड